हेले दोस्तों आपके सोगत है आपके अपने चनल बाला ग्याल में दोस्तों आज हम आप लोग के लिए फिजिक्स के पाट टू का इंपोर्टिंट कोशन लाए हुए है आपसे रिक्वेस्ट एक वीडियो अन तक देखिएगा और इस वीडियो के देखने के बाद आपको पत आने वाले धाराओं का योग किसी बिंदू की और आने वाले धाराओं का योग और उस बिंदू से दूर जाने वाले धाराओं का योग ठीक है बराबर होता है उसको हम बोलते हैं किर्चप के पर्थम नियम ठीक है चलिए अगला जो कोशन है इसका पॉइंट देख लिजे के नियम कहा जाता है ठीक है ना अवेश का सनरक्षन कहा जाता है ठीक है चले अगला जो कुश्चन है किर्चफ के दूसरा नियम तो देखिए किसी बंद विधूत परिपत के परतेक भाग में परवाहित होने वाले विधूत धारा तथा उसके परिपत के गुननफल का बीजि किर्चफ का दूसरा नियम जो होता है किसी बंद विधूत परिपत के परतेक भाग में परवाहित होने वाले विधूत धारा तथा उसके प्रती रोग के गुननफल का बीजिय योग परिपत में लगे कुल विधूत वाहक बल के बराबर होता है ठीक है और इसको दोस्तों क क्या कहा जाता है किर्चफ का दूसरा नियम को उर्जासन रक्षन का नियम पानल करता है इसलिए इसको उर्जासन रक्षन के नियम भी कहा जाता है ठीक है चलिए अगला जो कोशन है अगला कोशन जो है बीधूत जो है बीभाव मापी जो बीधूत धारा का बीभाव मापन मतलब यह यांत्र है ठीक है यह बगवल में आप चीतर देख लिजये यह यांत्र है जो की जा रेक्ति हम आप चाह़ा है कि चले अगला जो कोसन है को दोस्तों देखें ही्ट इस्टोन बि चारतिरोध को लेकर एक चत्रभूज बनाएं छारतिरोध ले लिये एक बैए यह एक हो गया और एक हो गया- और यह एक हो गया और यह एक हो जोर दिया जता है ताथा बेतारी जोर देता है तो हम इस ही old मिलिंगे ढोटर देता है सब्सक्राइब कि अगला कोशन दूश्तों देखिए विधुत धारा का उस्मिये परभाव तिक समझेगा जब किसी चालक में बिधुत धारा परवाहित किया जाता है तब वह गरम होने लगता है अर्थात बिधुत उस्मा में रूपांतरित होने लगता है इसी को बिधुत धारा का उस्मिय परवाव करते हैं दोस्तों एक उधारन समझेगा माल लिजिए एक बाल्व है तो इसमें ये विधूत धरा दे रहे है ना तो भी द Alwaysब दे जह गातर ये गवराम हो के इसमें से उस्मा उत्पण होगा तो इसको बोलेंगे वीधूत धरा का ड़्त को एक दर को बेधूत सकती कहते हैं लाले जये दोस्तों कोई बीधूत परिपत है ठीक है इसमें बिधुदारा जा रहा है और इसमें खर्च होगए नya उसी की दर को हम लोग बोलेगे बिधुदारा वार्ट होता है जिसको जूल प्रति सेकेंड भी कहा जाता है ठीक है ना चलिये अग्ला वार्ट गन्टा बराबर 최त होता है इसका एंसर होता है तीन 10.6 गुने 10 पर पावर 6 जूल होता है ठीक चले अगला जो कोशन है कार्बन परतिरोध का कलर कोड यह एक ऐसा परतिरोध होता है जो कलर के आधार पर परतिरोध का मान ग्याद किया जाता है ठीक इसके आधार पर उपयोग होता है ठीक ना कलर के आधार पर उसका उपयोग होत अब दोस्तों यहां पर देखिएगा कार्बन परतिरोध का कलर कोड यहां दिया हुआ है आप एक करके याद कर लिजेगा आपके एक्जाम में पूछता है तो देखिए काला है उसका 0 है भूरा है उसका 1 है लाल है 2 नरांगी है 3 अपीला है 4 और हारा है 5 नीला है 6 बैगनी है 7 अधूसर है 8 और सफेद है 9 ठीक चलिए अगला जो कोशन है ओम के नियम की सीमा है तो देखिए दोस्तों उन पदार्थ में मतलब उन पदार्थ में ओम का नियम नहीं लगता है नहीं लगता है जिन में परतिरोधक धारा या विभुवांतर को निर्भर करता है जैसे में सब्सक्राइबोड गैलियम और सेनिक यह सुझब है करने का मतलब है उन पदार्थों में ओम का नियम नहीं लगता है और उसका परतिरोध धारा या विभुवांतर पर नहीं करता है उसकी सीमाय होती है ठीक है ना चलिए ठीक है